Hello my dear students, maa Ram Murti classes में आप सभी का स्वागत है। डियर Students, आज हम लोग इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ का नाइन्थ चैप्टर Indefinite Integral की Exercise 9.5 करेंगे, जिसमें हम लोग जो इसका कंसेप्ट रहेगा, फॉर्मूलाज मैंने जो इसके थे वो सारे मैंने 9.4 एक्सरसाइज में बता दिए थे। तो इसका कंसेप्ट रहेगा quadratic one upon quadratic equation को कैसे सोल्व किया जाता है या लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व किया कैसे किया जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो वन अपॉन में क्वाड्रेटिक है, सभी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो इनको कैसे सोल्व किया जाएगा। अगर वन अपॉन में क्वाड्रेटिक आ जाती है, डिनोमिनेटर में कांस्टेंट अपॉन क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ जाती है, तो हम कैसे करेंगे। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का integration करने के लिए सबसे पहले वन अपॉन क्वाड्रेटिक है अगर, या ऊपर क्वाड्रेटिक हो, तो सबसे पहले हम क्वाड्रेटिक का परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे। और परफेक्ट स्क्वायर कैसे बनता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, आइए मैं आपको बताता हूँ। Exercise 9.5, 9.5 तो हमारे पास वन अपॉन में इस तरह से आ जाए, क्वाड्रेटिक आ जाए, या वन अपॉन integration आ जाए, या लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक आ जाए, या हमारे पास इसका integration आ जाए, या हमारे पास वन अपॉन रूट क्वाड्रेटिक आ जाए, तो हम कैसे integration करते हैं। तो आइए Students, इस वीडियो में हम वही करेंगे। तो कैसे किया जाता है, सपोज हमारे पास वन अपॉन में क्वाड्रेटिक है और क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व करने के लिए सबसे पहले मैं उसको परफेक्ट स्क्वायर बनाना सिखाता हूँ। सपोज हमारे पास कोई quadratic equation a x square plus b x plus c है। How to make perfect square, मैं ये बना बनाना सिखाता हूँ। How to make perfect square, कैसे परफेक्ट स्क्वायर बनाया जाता है। तो Students देखिए, a x square plus b x plus c, ये हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो इसका परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए सबसे पहला हमारा जो स्टेप होता है, जो हमारे पास कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट हमारे पास ये है, इसको कॉमन लेंगे हम लोग। तो जब हम कॉमन लेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर बच जाएगा अंदर। तो यहाँ पे ए नहीं है ऊपर, तो ए मैंने कॉमन लिया है, तो यहाँ पे बी अपॉन ए एक्स बन जाएगा, प्लस यहाँ पे क्या बन जाएगा, सी अपॉन ए। तो बच्चे आप लोग सोच रहे होंगे कि यहाँ बी अपॉन ए कैसे बना, क्योंकि मैंने ए कॉमन लिया है। तो अगर ए कॉमन लिया है तो आप देखिए a x square plus b x plus c. अब ए कॉमन यहाँ तो है लेकिन यहाँ नहीं है, तो मैंने यहाँ ए से मल्टीप्लाई की, ए से डिवाइड, यहाँ भी ए से मल्टीप्लाई और ए से डिवाइड किया, तो ए ऊपर से मैंने कॉमन लिया तो बचेगा क्या, x square plus b upon a x plus c upon a. Okay, a से मल्टीप्लाई और ए से डिवाइड किया। ओके, तो इस तरह से मैंने ए को कॉमन ले लिया।
अब सेकंड स्टेप, ये फर्स्ट स्टेप है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट प्लस का वन बना लिया। अब सेकंड स्टेप क्या है, जो एक्स का कोफिशिएंट है एक्स, ये तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है वन, तो अब एक्स का कोफिशिएंट एक्स की पावर वन है ना, ये एक्स की पावर वन का जो कोफिशिएंट है उसका हाफ करेंगे, और किसी भी टर्म का हाफ कैसे किया जाता है, अपॉन में टू करते हैं। तो इसका हाफ क्या होएगा, बी अपॉन ए है, तो इसका हाफ करने के लिए अपॉन में टू कर दिया। तो हम क्या करेंगे, जो एक्स का कोफिशिएंट है उसके हाफ का स्क्वायर ऐड करेंगे और वही सब्सट्रैक्ट करेंगे इसमें। तो ए एज इट इज, तो यहाँ पे one x square plus b upon a x plus c upon a में मैंने क्या किया, जो इसके एक्स का कोफिशिएंट है उसके हाफ का स्क्वायर यानी बी अपॉन टू ए, इसका half b upon two a आएगा, अपॉन में टू कर दिया, इसका स्क्वायर ऐड कर दिया और यही माइनस कर दिया, इसका स्क्वायर माइनस कर दिया, यानी एक्स के कोफिशिएंट का स्क्वायर हाफ का स्क्वायर माइनस करेंगे और हाफ का स्क्वायर प्लस करेंगे। जो प्लस किया जाता है आपने, ये तो ए स्क्वायर वाली टर्म है और ये है बी स्क्वायर वाली टर्म, और जो एक्स वाली टर्म होती है वो होती है टू ए बी वाली टर्म। तो देखिए Students, ये a square plus b square plus two a b, जो एक्स वाली टर्म को हमेशा टू ए बी एज्यूम करेंगे आप लोग। तो ये a square plus b square, ये प्लस का प्लस टू ए बी है, तो ये फार्मूला बन जाएगा हमारे पास ए ये ये ये, तो हमारे पास फार्मूला बन जाएगा x plus a plus b, a कितना है एक्स और बी कितना है बी अपॉन टू ए, इसका होल स्क्वायर। ये तीनों टर्म हमारे पास फार्मूले में आ गई और बच गया क्या हमारे पास, सी अपॉन ए बच गया और minus b upon two a का होल स्क्वायर, सिर्फ ये बच गया। तो ये Students हमारे पास देखिए आप, इसका परफेक्ट स्क्वायर बन गया। आप सोच रहे होंगे सर ये परफेक्ट स्क्वायर अब आपने जैसे लिया है तो इसको जब खोल के देखोगे तो आपके पास ये तीन टर्म आएगी, करके दिखाता हूँ। देखिए ए प्लस बी का whole square, a square plus b square b upon two a का whole square plus two a b, two into x into b upon two a, तो टू से two cancel, b upon a x बन गया। देखो a square plus b square plus two a b यानी एक्स अपॉन बी ए, यानी x into b upon a, यही है ना, a square plus b square plus two, यही तीन टर्म है ना इसमें भी। तो ये आ गया a plus b. In case अगर यहाँ पे माइनस होता, एक्स वाली टर्म के आगे माइनस, तो a square plus b square minus two a b आता, तो फार्मूला बनता ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी अगर इसके आगे प्लस है एक्स वाली टर्म के तो प्लस का होल स्क्वायर, अगर माइनस है तो बस यहाँ पे माइनस एक्स वाली टर्म के आगे तो माइनस का होल स्क्वायर होता है। ओके Student, तो इस तरह से हम परफेक्ट स्क्वायर बना, बनाते हैं और बाकी इसके बाद हम इसको सोल्व करेंगे। ओके Students, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व करने के लिए सबसे पहले हमें परफेक्ट स्क्वायर बनाना आना चाहिए। ओके, तो इस तरह से हम परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे और इक्वेशन को सोल्व करेंगे। अब देखिए Students, हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास एक्सरसाइज का। जिन बच्चों के पास मैथ्स नहीं है वे मैथ ले सकते हैं, और जिन जो नहीं ले सकते तो वो या इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। ये फर्स्ट एक्सरसाइज के या 9.5 का जो फर्स्ट पेज है और ये है सेकंड पेज।
तो देखिए ये क्वेश्चन है सेकंड पेज के, तो ये है आंसर इनके, तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के कर सकते हो। तो फर्स्ट का जो फ़र्स्ट पार्ट है वो क्या है Students, फर्स्ट का हमारे पास फ़र्स्ट पार्ट, जैसे हमारे पास d x upon x square plus four x plus seven, तो ये वन अपॉन में क्वाड्रेटिक है। तो कैसे सोल्व किया जाता है Students, तो सबसे पहले इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे, वन अपॉन में क्वाड्रेटिक। परफेक्ट स्क्वायर कैसे बनेगा Students ये, तो पहले एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ऑलरेडी वन है, फिर जो एक्स के आगे टर्म है यानी एक्स के आगे फोर है, इसका हाफ करेंगे टू, फोर का हाफ टू आ जाएगा, तो टू आ जाएगा, टू का स्क्वायर ऐड करेंगे वही माइनस करेंगे। तो कैसे करेंगे student, d x upon x square plus four x plus seven, यहाँ पे प्लस का टू का स्क्वायर कर दिया और माइनस का टू का स्क्वायर कर दिया, कुछ फर्क नहीं पड़ा। मैंने कहा था x के जो आगे टर्म है उसका हाफ का स्क्वायर ऐड करें, जो ऐड किया जाता है उसको b का स्क्वायर एज्यूम करते हैं, ये a का स्क्वायर है और ये हो गया टू ए बी। तो आप देखिए a square plus b square plus two a b, ये प्लस टू ए बी है, तो फार्मूला हमारे पास बन जाएगा ए प्लस बी, ए कितना है एक्स, प्लस बी कौन है टू, एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर बन गया ये। आप देखिए एक्स स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर फोर आ जाएगा, plus two a b four x आ जाएगा, बच गया सात माइनस चार, तो सेवन माइनस फोर आ जाएगा, प्लस का थ्री, तो प्लस के थ्री को मैं रूट थ्री का स्क्वायर, ओके। तो यहाँ पे इस सारे को मैं एक्स एज्यूम कर सकता हूँ Students, तो ये x square plus a square, one upon में x square plus a square का फार्मूला, क्या फार्मूला होता है, one upon a one upon root three tan inverse x upon a, x कौन है x plus two upon a, a कितना है रूट थ्री और प्लस सी, और यही Students इसका क्या है आंसर है। इसी तरह से इसका सेकंड पार्ट मैं करवा रहा हूं आपको, integration of d x upon x square plus two x minus four. Again मैं क्या करूंगा, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ऑलरेडी वन है, जो एक्स के आगे टर्म है उसका हाफ, उसका हाफ वन है, तो वन का स्क्वायर ऐड करेंगे और वही माइनस करेंगे, जो एक्स के आगे टर्म है उसके हाफ का स्क्वायर ऐड किया जाता है और वही माइनस किया जाता है। तो d x upon x square plus two x minus four है ये एज it is, और जो एक्स के आगे टर्म है उसका हाफ वन, वन का स्क्वायर ऐड कर दिया और वही माइनस कर दिया मैंने। तो ये a square plus b square, ये plus two a b, formula किसका बन गया ए प्लस बी, ए कौन है एक्स, प्लस बी कौन है वन, और इसका होल स्क्वायर, ये तीनों टर्म आ गई हमारे पास फार्मूले में। बच गया क्या माइनस फोर माइनस वन, तो क्या आ गया माइनस फाइव, और माइनस फाइव को मैं माइनस रूट फाइव का स्क्वायर बोल सकता हूँ।
तो देखिए वन अपॉन में x square minus a square का क्या, क्या फार्मूला था, वन अपॉन टू ए, ए की वैल्यू कितना, रूट फाइव। मैंने फोर्थ एक्सरसाइज में फॉर्मूला बताए थे सारे। Log of a plus x ना, x square minus a square का log of x minus a, x कौन है, x plus one minus a root five upon x plus a, x plus one plus root five plus c. Okay students, यहाँ पे फार्मूला कौन सा लगाए हैं, कौन से फार्मूले की मैं बात कर रहा हूँ, आप यहाँ पे फार्मूला देख सकते हो। One upon x square minus a square का फार्मूला, फर्स्ट वाला formula one upon two a log of x minus x plus a. तो ये फार्मूला आपके एलिमेंट में मैथ में है 9.4 एक्सरसाइज से पहले, तो ये सभी फार्मूलाज इंपॉर्टेंट है, जिनको आपने जरूर करना है अगर आप ये क्वेश्चन करना चाहते हो। अब इसी का फर्स्ट का हम थर्ड पार्ट देख रहे हैं Students, फर्स्ट का हम थर्ड पार्ट कर रहे हैं। तो थर्ड पार्ट क्या है, थर्ड पार्ट है जी हमारे पास, थर्ड पार्ट है Students one upon four x square minus four x plus three. तो हमें परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए क्या करना होता है Students, सबसे पहले एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कॉमन लेंगे। तो वो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट फोर है तो इसको बाहर ले लिया मैंने, अंदर बच गया एक्स स्क्वायर। जब मैंने फोर बाहर ले लिया तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर बच गया, और यहाँ से फोर ले लिया तो एक्स बच गया, और यहाँ पे फोर नहीं था, मैंने फोर से मल्टीप्लाई कर दी, फोर से डिवाइड, तो फोर तो कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे थ्री बाई फोर बच गया। आप कहोगे कैसे जी, थ्री को मैंने फोर से मल्टीप्लाई, फोर से डिवाइड, ऊपर वाला कॉमन आ गया, नीचे थ्री बाई फोर बच गया। अब सेकंड स्टेप क्या है, जो एक्स के आगे, एक्स के आगे वन है तो मैंने क्या करना, वन का स्क्वायर ऐड करना है, यानी इसके हाफ का स्क्वायर, यानी वन का square half one by two, यही ऐड करना है और यही सब्सट्रैक्ट करना है। ओके Students, अब ये जो ऐड किया जाता है वो a square plus b square, जो एक्स, एक्स स्क्वायर वाली टर्म को ए स्क्वायर, ये बी स्क्वायर जो ऐड किया जाता है हमेशा ऐड वाली को बी स्क्वायर है जो है, और ये माइनस टू ए बी वाली टर्म है, ये देखो ए स्क्वायर, ये बी स्क्वायर और ये minus two a b, x वाली टर्म को हम कहेंगे टू ए बी। तो ये फार्मूला बन जाएगा Students हमारे पास वन अपॉन में a square plus b square minus two a b, formula a minus b x minus one by two का होल स्क्वायर। इसको खोल करके देख लीजिएगा, ओपन करके देखिए, एक्सपेंड करिए इस फार्मूले को, तो ये हमारे पास तीन टर्म आएगी। बच क्या आएगा three by four minus one by four, तो थ्री बाई फोर ये और वन बाई फोर ये बच गया, वन बाई टू का स्क्वायर वन बाई फोर, तो कितना आ गया two by four, two by four आ गया Students. टू बाई फोर को मैं वन अपॉन टू यानी वन अपॉन टू आ गया, और वन अपॉन टू को मैं वन बाई रूट टू का स्क्वायर बोल दूंगा। तो नेक्स्ट टाइम में मैं क्या करूंगा, तो one by four as it is, One upon x minus one by two का होल स्क्वायर, और ये वन बाई टू है, इसको मैं वन बाई रूट टू का स्क्वायर बोल दिया। ओके Students, और इसका integration. तो यहाँ पे one upon x square plus a square का formula one by four as it is, one upon a root की one by root two tan inverse x upon a, x कौन है, x minus one by two upon a one by root two और प्लस सी। और Students जब ये रूट टू पे कैंसिल हो गया, टू रूट टू बच जाएगा यहाँ पे, तो one by two root two बच गया यहाँ पे, और टेन इनवर्स, और यहाँ से Students टू एलसीएम हो गया हमारे पास, तो ये टू एक्स माइनस वन और वप अपॉन में क्या है one by root two upon one by root two, root two ऊपर चला गया और वन नीचे प्लस सी। तो Students रूट टू पे ये रूट टू पे कैंसिल हो जाएगा, ये टू की पावर वन है, ये रूट टू की पावर टू है और ये वन है, तो इससे कैंसिल हो जाएगा एक, क्योंकि रूट टू की पावर टू होता है ना, टू सिंपल टू, तो one by two root two tangent inverse two x minus one upon root two plus c. Okay students, अब इसका फोर्थ पार्ट देखते हैं हम। फोर्थ पार्ट भी बिल्कुल सेम है। कैसे करेंगे आप लोग, d x upon integration of three x square minus plus thirteen x minus ten. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे। परफेक्ट स्क्वायर कैसे बनता है, पहले जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कॉमन लेंगे, तो कॉमन जब लेंगे वन बाई थ्री कॉमन आ गया, अंदर कितना बच गया d x upon x square plus thirteen by three. जब यहाँ से थ्री कॉमन लिया तो यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई थ्री से तो ऊपर वाला कॉमन ले लिया थर्टीन बाई थ्री एक्स और minus ten by three. Second step क्या है फिर, जो एक्स के आगे है इसका हाफ, हाफ कैसे किया जाता है, इसका हाफ बटे टू कर देंगे, यानी थर्टीन बाई सिक्स बन जाएगा। तो इसके हाफ का स्केयर ऐड करेंगे, थर्टीन बाई सिक्स का स्केयर ऐड किया और वही क्या किया, माइनस किया, थर्टीन बाई सिक्स का स्केयर ही हमने माइनस किया। अब जो ऐड किया जाता है उसको बी स्क्वायर, ये a square plus b square और ये प्लस टू ए बी फार्मूला बन गया हमारे पास, a square plus b square plus two a formula a plus b thirteen by six का होल स्क्वायर और माइनस ये माइनस का टेन बाई थ्री और माइनस का one sixty nine by thirty six. हमारे पास क्या बच जाएगा Students, मैं यहाँ पे सोल्व कर रहा हूँ, ये माइनस का टेन बाई थ्री बन गया और ये माइनस का one sixty nine by thirty six, तो थर्टी सिक्स एलसीएम हो जाएगा, थ्री ट्वेल्व जा बारह दे एक सौ बीस, माइनस का एक सौ बीस और माइनस का एक सौ उनहत्तर, तो आ गया माइनस का two eighty nine divide by thirty six आ गया। तो माइनस टू एटी नाइन को हम सेवनटीन बाई सिक्स का होल स्क्वायर कहेंगे, तो आ गया सेवनटीन बाई सिक्स का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे हमारे पास क्या बना, one upon x square minus a square का फार्मूला। ओके Students, तो क्या फार्मूला है हमारे पास, फार्मूला है one by three as it is, one upon two a, a कितना है thirteen by seventeen by six, Log of x minus a. अब Students x कौन है मेरे पास, मैं आपको दिखा देता हूँ। एक्स के माइनस एक्स है x plus thirteen by six, x minus a upon x plus a, log of x minus a यानी x minus thirteen by six plus a seventeen by six, x minus a upon x plus a, x कौन है x minus thirteen by six plus a seventeen by six और प्लस सी, ये आ गया Students. अब देखिए यहाँ टू थ्री जा थ्री से थ्री कैंसिल, तो यहाँ पे one by seventeen log of हमारे पास सिक्स एलसीएम हो गया, तो ये six x minus thirteen minus seventeen और डिवाइड में यहाँ से सिक्स एलसीएम तो six x minus thirteen plus seventeen और प्लस सी। Student six से सिक्स कैंसिल, तो हमारे पास बचा जो वही हमारा answer one by seventeen log of six x minus के तेरह माइनस के सत्तर, सत्रह माइनस के तीस और सिक्स एक्स और माइनस के तेरह प्लस के सेवनटीन, ये प्लस का फोर प्लस सी। अब यहाँ से टू कॉमन है Students, यहाँ से भी टू कॉमन है, तो टू कॉमन होकर के हम कैंसिल कर देते हैं। लॉग ऑफ हमारे पास टू कॉमन होके यहाँ थ्री एक्स माइनस टेन बच गया और यहाँ पे टू कॉमन नीचे थ्री एक्स प्लस टू बच गया। ओके Students, और प्लस सी, टू से टू कैंसिल और यही हमारा आंसर है। ओके Students, नेक्स्ट देखते हैं Students. Students जो यहाँ पे हमने पुट किया है x, x की वैल्यू कितनी है, x plus thirteen by six है, प्लस थर्टीन बाई सिक्स है, तो अगर प्लस थर्टीन बाई सिक्स है Students तो यहाँ पे प्लस कर देंगे हम लोग, बस प्लस कर देंगे, यहाँ प्लस कर देंगे और जब प्लस करेंगे तो तेरह माइनस सत्रह यहाँ पे आ जाएगा माइनस का चार, और यहाँ तेरह प्लस सत्रह, तेरह और सत्रह आ जाएगा थर्टी, तीस ये आ जाएगा, तो हमारे पास ये आ जाएगा Students. और जब मैंने टू कॉमन लिया तो थ्री एक्स माइनस टू बन गया नहीं ऊपर, और नीचे टू कॉमन लिया तो थ्री एक्स प्लस फिफ्टीन बन गया। ओके Students, तो ये हमारे आंसर आ जाएगा। ये गलती से मैंने x minus thirteen by six ले लिया था, x की वैल्यू क्या है हमारे पास वन अपॉन एक्स, एक्स की value x plus thirteen by six, इस सारे को मैंने एक्स एज्यूम करना है ना, तो प्लस का है ये, मैंने माइनस ले लिया था। ओके नेक्स्ट है Students हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेकंड का फर्स्ट। सेकंड का फर्स्ट क्या है, integration है हमारे पास cos x upon sine square x plus four sine x plus five और इसका integration. तो स्टूडेंट साफ दिख रहा है हमें, अगर मैं साइन को पुट करूँ ऊपर वाला डायरेक्ट हो जाएगा, तो पुट कर दीजिएगा आप, put sine x is equal to t और कोस एक्स और एक्स का डी एक्स और टी का क्या आ जाएगा डी टी। ओके स्टूडेंट्स, तो हमारे पास ऊपर वाला तो डी टी बन गया और नीचे क्या बन गया, ये टी का square plus four t plus five. अब मैंने क्या करना, परफेक्ट स्क्वायर बनाना है, तो इसका कोफिशिएंट ऑलरेडी वन है, जो टी के आगे इसका हाफ का स्क्वायर ऐड करेंगे, यानी इसका हाफ क्या आएगा, फोर का हाफ टू, टू का स्क्वायर ऐड कर दिया और वही माइनस कर दिया, तो ये a square plus b square, ये प्लस टू ए बी फार्मूला हमारे पास बन गया, d t upon a plus b यानी टी प्लस टू, ये तीनों टर्म आ गई हमारे पास फार्मूले में, और बच गया कि पाँच माइनस चार, ये आ गया एक, प्लस का एक और प्लस के एक को मैं एक का स्क्वायर बोल सकता हूँ। तो यहाँ पे one upon x square plus a square का फार्मूला क्या है, formula one upon a tangent inverse x, x कौन है t plus two upon a one plus c. अब टी की वैल्यू कितनी है स्टूडेंट्स, साइन एक्स, तो सी की टी की वैल्यू रखेंगे sine x, tan inverse sine of x plus two और प्लस सी। यही स्टूडेंट्स हमारा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारे पास सेकंड का सेकंड पार्ट हम कर रहे हैं। हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेकंड का सेकंड पार्ट है secant square x upon five tangent square x minus twelve tangent x plus fourteen और इसका integration. तो स्टूडेंट्स देखिए यहाँ पे अगर मैं टेन एक्स को पुट कर दूँ तो ऊपर वाला डेरिवेटिव, तो हम क्या करेंगे, put tangent x is equal to t और ऊपर वाला सीकेंट स्क्वायर एक्स और एक्स का डी एक्स और टी का डी टी, ये डी टी हो गया, तो ऊपर वाला डी टी और नीचे क्या बन गया हमारे पास five t square minus twelve t plus fourteen. अब स्टूडेंट सबसे पहला क्या काम करना हमने, फाइव को कॉमन लेंगे, टी स्क्वायर का कोफिशिएंट वन बनाएंगे तो वन बाई फाइव बाहर आ गया कॉमन, तो डी टी अपॉन ये टी स्क्वायर और यहाँ पे फाइव नहीं है तो फाइव से मल्टीप्लाई फाइव से दिया, ऊपर वाला कॉमन ले लिया तो अंदर बच गया ट्वेल्व अपॉन फाइव टी और प्लस फोर्टीन अपॉन फाइव। इसके बाद सेकंड स्टेप क्या है, यहाँ से फाइव कॉमन कैसे लिया, पाँच से मल्टीप्लाई कर दो, फाइव से डिवाइड, पाँच ऊपर वाला कॉमन आ गया, चौदह बटे पाँच हो गया। अब जो टी के आगे है इसका हाफ, तो ट्वेल्व बाई फाइव का हाफ बटे दो कर देंगे तो सिक्स बाई फाइव, तो सिक्स बाई फाइव का स्क्वायर ऐड कर दिया और वही माइनस कर दिया।
ओके Students, जो ऐड किया जाता है वो बी स्क्वायर, ये a square plus b square और minus two a b, minus का साइन है, minus two a b. Formula क्या होता है Students हमारे पास, ए माइनस बी, ए कौन है टी, माइनस बी कौन है सिक्स बाई फाइव, इसको बी का स्क्वायर एज्यूम करते हैं ना, प्लस वाले को, जो प्लस किया जाता है उसको हमेशा बी का स्क्वायर एज्यूम करना है। ए माइनस बी इसका होल स्क्वायर, और Students यहाँ पे बचेगा चौदह बटे पाँच, ये बन गया, मैं रफ में, रफ वर्क में लिख रहा हूँ, तो ये बन गया चौदह बटे पाँच और ये माइनस का छत्तीस बटे पच्चीस है ना, तो पच्चीस एलसीएम हो गया, पाँच पाँच बजे चौदह सत्तर माइनस छत्तीस, तो आगे सत्तर माइनस छत्तीस कितना आ जाएगा चौंतीस बटे पच्चीस, तो चौंतीस बटे पच्चीस को हम क्या लिखेंगे, प्लस का चौंतीस बटे पच्चीस बनेगा ना, तो इसको कहेंगे हम root thirty four divide by five इसका होल स्क्वायर। यहाँ फार्मूला बनेगा one upon x square plus a square का फार्मूला क्या है, formula one by five as it is, one upon a, a कितना root thirty four upon five, tangent inverse x, x कौन है ये सारा t minus six by five upon a, a कितना है root thirty four divide by five और प्लस सी। ओके Students, फाइव से फाइव कैंसिल, तो one by thirty four square root के अंदर टेंजेंट इनवर्स। अब टी की वैल्यू क्या है Students, tangent x, tangent x, यहाँ से फाइव एलसीएम भी ले लो, टेंजेंट एक्स और फाइव एलसीएम लिया तो फाइव टेंजेंट एक्स हो जाएगा, minus six upon root thirty four upon five plus c. अब फाइव से फाइव कैंसिल, जो बच गया वही आंसर, यानी one upon root thirty four tangent inverse five tangent x minus six upon root thirty four plus c. Next है Students हमारे पास इसका थर्ड पार्ट, सेकंड का हम थर्ड पार्ट करवा रहे हैं। सेकंड का थर्ड पार्ट क्या है हमारे पास, x upon x raise to power four minus x square plus one. तो देखिए अगर मैं एक्स स्क्वायर को पुट कर दूं तो ऊपर वाला डायरेक्ट हो जाएगा। कैसे, put x square is equal to t, x square को टी पुट किया तो टू एक्स और एक्स का डी एक्स और टी का डी टी, मीन्स एक्स और डी एक्स हमारे पास आ गया d t divided by two. तो ये तो d t divided by two, two बाहर ले लिया और ये एक्स स्क्वायर का स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर को मैंने टी पुट कर दिया तो टी का स्क्वायर, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर को टी पुट कर टी प्लस वन। अब परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए ए का स्क्वायर और ये इसका हाफ का स्क्वायर ऐड करें, वन के आगे जो है टी के आगे जो है उसका हाफ का स्क्वायर ऐड करें, तो यानी इसका हाफ वन बाई टू का स्क्वायर ऐड कर दिया और वही माइनस कर दिया।
तो अब हमारे पास क्या बचा students, one by two as it is, d t upon ये ए का स्क्वायर, ये बी का square minus two a b, formula बन गया ए माइनस बी, बी कौन है वन बाई टू, जो बी का स्क्वायर है ना जो ऐड किया जाता है उसका स्क्वायर। ओके, और बच गया क्या, एक तो ये तीनों टर्म तो आगे फॉर्मूले में बच गया हमारे पास रफ में वन रफ वन माइनस ये वन बाई फोर बच गया और फोर एलसीएम हो गया, ये दोनों टर्म बच गई तो फोर माइनस वन ये आ गया थ्री बाई फोर, और थ्री बाई फोर को प्लस का three by root three by two का स्क्वायर बोल सकता हूँ। यहाँ पे फिर फार्मूला बन गया Students हमारे पास one upon x square plus a square का। क्या है formula, one by two as it is, one upon a, one upon root three by two tangent inverse x upon a, x कौन है t minus one by two upon a root three by two और प्लस सी, टू से टू कैंसिल तो one by root three tangent inverse two LCM तो two t minus one by root three upon two, two से टू कैंसिल प्लस सी। अब देखिए students one by root three tangent inverse, अब टी की वैल्यू क्या है Students, टी की वैल्यू हमारे पास है एक्स स्क्वायर, तो टी की वैल्यू रखेंगे two x square minus one by root three plus c. अब सेकंड का हम फोर्थ पार्ट कर रहे हैं, सेकंड का फोर्थ पार्ट, सेकंड का फोर्थ पार्ट क्या है हमारे पास, e की power x upon three e की power two x plus two e की पावर x plus four. तो हमने यहाँ पे क्या करें, पुट e की power x is equal to t, तो e की पावर x को t put कर दिया तो e की पावर x और x का dx और t का dt, तो ये सारा तो dt बन गया और नीचे क्या बन गया हमारे पास थ्री, ये e की पावर x का स्क्वायर है ना, e की पावर टू एक्स यानी three t square plus two t plus four. Students e की पावर टू एक्स को मैं ऐसे लिख सकता हूँ e की पावर x का स्क्वायर, क्योंकि ये इससे मल्टीप्लाई हो जाता है। ओके, तो e की पावर x को t put कर दिया तो t का स्क्वायर। अब अब आगे कैसे करेंगे, थ्री को कॉमन लेंगे तो वन बाई थ्री कॉमन अंदर d t upon t square plus two by three t plus four by three. अब क्या करना है Students, जो t के आगे है इसका हाफ, टू बाई थ्री का हाफ करेंगे तो बटे दो कर देंगे, वन बाई थ्री आ गया, तो वन बाई थ्री का स्क्वायर ऐड करेंगे, वन बाई थ्री का स्क्वायर ऐड कर दिया और वही माइनस कर दिया। जो ऐड किया जाता है उसको बी स्क्वायर, ये a square plus b square plus two a, formula a plus b का होल स्क्वायर। तो हमारे पास क्या बना, One by three d t upon a कौन है टी प्लस बी कौन है a square plus b square plus two a b, formula a plus b का whole square, t plus one by three का होल स्क्वायर। बच गया क्या मेरे पास, बच गया four by three minus one by nine, four by three minus one by nine बच गया, प्लस का फोर बाई थ्री माइनस का वन बाई नाइन। जब मैं इन दोनों को सोल्व करूँगा four by three minus one by nine तो कितना आएगा, nine LCM three three nine three three जा four three twelve minus one. Okay students, तो हमारे पास इलेवन बाई नाइन आएगा, इलेवन बाई नाइन। तो इसको कैसे करेंगे हम, one by three as it is d t upon t plus one by three का होल स्क्वायर, और यहाँ पे इलेवन बाई नाइन बना तो इलेवन बाई नाइन को इलेवन रूट और नाइन को थ्री का होल स्क्वायर। अगेन स्टूडेंट्स यहाँ पे one upon x square plus a square का फार्मूला क्या है, one by three as it is, क्या है formula, one upon a one upon root eleven by three tangent inverse x upon x कौन है t plus one by three upon a root eleven by three plus c. तो थ्री से थ्री कैंसिल, तो one by root eleven tangent inverse three LCM, तो थ्री टी प्लस वन और नीचे थ्री एलसीएम, नीचे रूट इलेवन बाई थ्री है एज इट इज, तो थ्री से थ्री कैंसिल, तो बच गया क्या one by root eleven tangent inverse. अब थ्री टी, टी की वैल्यू क्या थी स्टूडेंट्स, ई की power x plus one by root eleven plus c. Okay students, next है स्टूडेंट्स रूल। रूल क्या है, अगर हमारे पास क्या आ जाए लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक आ जाए, लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक आ जाए, तो इसको कैसे सोल्व करते हैं, इसका integration कैसे किया जाता है। तो हम क्या करते हैं स्टूडेंट्स, इसका डायरेक्ट रूल बता रहा हूं और एक मैं आपको सिंपल वे से भी सोल्व करना सिखाऊंगा। सपोज रूल क्या है, यानी फॉर्मूला क्या है हमारे पास इसको सोल्व करने का, ठीक है। फॉर्मूला यह है कि लीनियर को हम किस तरह से लिखेंगे, linear is equal to a into derivative of quadratic plus b plus b, okay, ये लिखेंगे हम, ठीक है। और डायरेक्ट भी मैं सोल्व करना सिखाऊंगा, फिर उसके बाद हम ए और बी की वैल्यू निकालेंगे, ए और बी की वैल्यू निकालने के बाद हमारे पास क्वेश्चन आ जाएगा। तो अब करना कैसे है, देखिए मैं आपको क्वेश्चन भी करवा रहा हूँ, साथ में हमारा सम हो जाएगा और साथ में हमारा रूल हो जाएगा। तो मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ इसका सेकंड, यानी पहले मैं फोर्थ थर्ड का सेकंड पार्ट करवाता हूँ, फिर मैं फर्स्ट करवाऊंगा। तो थर्ड का सेकंड पार्ट देखिए, हमारे पास integration है three x plus one upon two x square, मैं डायरेक्ट भी सोल्व करना सिखाऊंगा आपको, plus x plus one. Okay, तो हमारे पास लीनियर है, नीचे क्वाड्रेटिक है, तो इसका integration हम कैसे करेंगे Students? तो लीनियर इज इक्वल टू यानी three x plus one is equal to a into derivative of quadratic है ना, तो डेरिवेटिव ऑफ क्वाड्रेटिक, इसका डेरिवेटिव क्या आएगा, फोर एक्स प्लस वन आएगा प्लस बी। ओके, अब क्या करेंगे हम, कंपेयर करेंगे, कंपेयर ए और बी की वैल्यू निकालेंगे, compare coefficient of x and x वाले coefficient and constant term, term x के कोफिशिएंट और कांस्टेंट टर्म को कोफिशिएंट को कंपेयर करेंगे। एक्स का कोफिशिएंट इस साइड में तो थ्री है और इस साइड में जब ए से अंदर मल्टीप्लाई करें फोर ए आ जाएगा एक्स के आगे, और कांस्टेंट टर्म यहाँ पे वन है और यहाँ पे ए प्लस बी आ जाएगी। तो आप देखिए यहाँ से ए इज इक्वल टू कितना आ गया, थ्री बाई फोर आ गया, फोर डिवाइड। अब ए की वैल्यू यहाँ रखेंगे तो बी की वैल्यू क्या आएगी, वन माइनस ए, तो वन माइनस बी आ जाएगा one minus three by four, तो आ जाएगा वन बाई फोर। ओके, तो बी की वैल्यू आ गई हमारे पास वन बाई फोर। अब क्या करेंगे, थ्री एक्स प्लस वन को a into derivative plus b, a और बी की वैल्यू यहाँ रखेंगे, तो यानी हमारे पास क्या है, three x plus one is equal to a, a की वैल्यू कितनी आई है Students, थ्री बाई फोर, और into derivative quadratic four x plus one था, वहां पे रख दी वैल्यू मैंने, प्लस बी, बी की वैल्यू है वन बाई फोर। ओके, रख दी। अब मेरे पास यानी इसको मैं इस तरह से बोल सकता हूँ Students, ये मैंने आपको अब देखिए फोर एलसीएम लेकर के देख लिए, यही आएगा जब इसको सोल्व करेंगे आप, तो फोर एलसीएम लेकर के देखो तो twelve x plus three plus one, यानी ये ऊपर बना twelve x plus four upon four, तो ट्वेल्व में से फोर कॉमन हो गया तो थ्री एक्स प्लस वन आ जाएगा ऊपर। यानी इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, आपने देखा मैंने फॉर्मूले से। लेकिन हमारे पास क्या है, इसके डिवाइड में क्या है, डिनोमिनेटर है थ्री, हमारे पास आप देख सकते हो इसके डिवाइड में डिनोमिनेटर है थ्री एक्स प्लस वन के डाउन में ये two x square plus x plus one है, तो इसके डाउन में भी हम करेंगे सारी के, यानी थ्री एक्स प्लस वन को मैंने इस तरह से लिख दिया, ठीक है। अब इसका डिनोमिनेटर क्या है Students, इसका डिनोमिनेटर है two x square plus x plus one, तो इस सारी के डाउन में two x square plus x plus one, और Students इसका integration है, it means इस सारी का भी integration. अब क्या करेंगे Students हम, अब ये as it is three x plus one upon two x square plus x plus one, मैंने इसका integration करना है तो यानी इसके डाउन में अलग से कर दो, three by four four x plus one upon two x square plus x plus one को इसके डाउन में अलग से कर दिया, और प्लस वन बाई फोर के डाउन में इसको अलग कर दिया, two x square plus x plus one को, और इसका integration करना है, इसका अलग से integration और इसका अलग से integration. अब यहाँ पे डायरेक्ट हो गया Students, ऊपर डायरेक्ट नीचे फंक्शन, यानी इसको मैंने इस तरह से लिख दिया। तो अब इसका ऊपर, ऊपर तो देखिए डेरिवेटिव और नीचे फंक्शन है, ऊपर डायरेक्ट नीचे फंक्शन, क्या फार्मूला होता है three by four log of function, तो लॉग ऑफ फंक्शन क्या है two x square plus x plus one plus, अब देखिए Students मैंने इसको सोल्व करना है, अब वन बाई फोर, अब इसको कैसे सोल्व करेंगे Students, ये क्वाड्रेटिक है, इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे, तो परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए मैंने क्या किया, टू को मैंने कॉमन ले लिया अंदर से, तो वन अपॉन में ये एक्स स्क्वायर, ओके Students, ये एक्स स्क्वायर और ये plus one by two x plus one by two. अब मैंने करना क्या है, जो एक्स के आगे है इसका हाफ का स्क्वायर, इसका हाफ क्या है वन बाई फोर आएगा, तो वन बाई फोर का स्क्वायर ऐड कर दिया और वही माइनस कर दिया। ओके Students, अब ये तो एज it is, ये तो मैंने सोल्व कर चुका हूँ, प्लस ये one by eight as it is, तो हमारे पास जो ऐड किया तो वो बी बन गया, ये a square plus b square plus two a b, formula a plus b यानी a plus b one by four का स्क्वायर, और बच गया क्या one by two minus one by eight, one by sixteen, one by two minus one by, देखिए एक तो मेरे पास यहाँ पे वन बाई टू बच गया और एक वन बाई सिक्सटीन। जब वन बाई टू और वन बाई सिक्सटीन को सोल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा one by two minus one by sixteen, तो सिक्सटीन एलसीएम टू एट जा एट माइनस वन, तो सेवन बाई सिक्सटीन आ गया Students. तो सेवन बाई सिक्सटीन को मैं क्या लिखूंगा, सेवन बाई सिक्सटीन को प्लस सेवन बाई सिक्सटीन को फोर और प्लस सेवन को root seven by sixteen, seven by sixteen को रूट सेवन बाई फोर का स्क्वायर बोल लिख दिया। अब ये पार्ट तो हो चुका है मेरे पास, और ये प्लस वन बाई एट और यहाँ पे one upon x square plus a square का फार्मूला, तो यहाँ पे फार्मूला क्या रहेगा one upon x square plus one upon a यानी root seven by four tan, Javin side में हो जाओ, tangent inverse, tan inverse x upon a, x plus one by four upon root seven by four plus c, तो फोर टू जा एट यहाँ से कैंसिल हो गया, एक सेकेंड जाविन, तो यहाँ पे हमारे पास क्या ये as it is plus one by two root seven और टेंजेंट इनवर्स, जब इसका एलसीएम लोग लेंगे आप तो फोर एक्स प्लस वन ऊपर आ जाएगा और डिवाइड में फोर, फोर से नीचे वाला four cancel upon root seven plus c, यही हमारा आंसर है Students. नेक्स्ट भी अब देखिए, अब इसी को मान लो जी, मान लीजिए ये तो मैंने फार्मूले से करवाया, अब जैसे मैं मुझे नेक्स्ट क्वेश्चन में ना इसको डायरेक्ट करवाता हूँ, जैसे सेकंड का थर्ड का फ़र्स्ट पार्ट करवाता हूँ, ये तो मैंने फॉर्मूला लिया है, मैं डायरेक्ट क्वेश्चन आपको सोल्व करना सिखा रहा हूँ। तो x upon suppose X square plus x plus one. तो डायरेक्ट जब भी लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक आ जाए तो आपने क्या करना है, फॉर्मूले से करना चाहे तो आप इस तरह से कर सकते हो, ए यानी linear is equal to A into derivative quadratic plus B, फिर हम ए और बी की वैल्यू निकाल लेंगे, फिर ऐसे सोल्व करेंगे जैसे मैंने अभी किया है। और डायरेक्ट आप करने के लिए बहुत आसान है। इसका डेरिवेटिव देख लो क्या होता है, क्वाड्रेटिक का डेरिवेटिव क्या है, टू एक्स प्लस वन। तो सब जब टू एक्स प्लस वन है डेरिवेटिव तो सबसे पहले हम एक्स वाली टर्म बनाएंगे ऊपर, तो एक्स वाली टर्म क्या है, टू एक्स, तो पहले टू एक्स बनाना हमने, तो टू एक्स बनाने के प्लस प्लस और माइनस बाद में करते हैं, पहले टू एक्स बनाएंगे। तो टू एक्स बनाना है तो टू से मैंने मल्टीप्लाई किया, टू से मल्टीप्लाई कर दिया, नेक्स्ट स्टेप में करता हूँ मैं, तो as it is x upon x square plus x plus one, इसका डेट टू एक्स प्लस, पहले टू एक्स को बनाएंगे तो टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड। अब मुझे टू एक्स प्लस वन बनाना है तो प्लस वन किया और माइनस वन किया। अब क्या करेंगे, तो वन बाय टू तो सारी के बाहर है, ये टू एक्स प्लस वन के डाउन में इसको अलग कर दिया, x square plus x plus one को, और Students माइनस वन के डाउन में x square plus x plus one को अलग कर दिया। ओके Students, तो ये देखिए, और इस सारे का integration का इसका अलग से integration और इसका अलग से। अब देखिए ये डेरिवेटिव नीचे फंक्शन, ये तो लॉग ऑफ फंक्शन और इसको परफेक्ट स्क्वायर बना के सोल्व करेंगे, तो यानी ये हमारे पास क्या बना, तो one by two as it is, ये तो बन गया लॉग ऑफ फंक्शन। फंक्शन क्या है मेरे पास, आप देख सकते हो x square plus x plus one, तो ये बन गया x square plus x plus one, okay, और बाहर है वन बाय टू और माइनस, इसको मैं परफेक्ट स्क्वायर बनाऊंगा, इसको जब परफेक्ट स्क्वायर बनाऊंगा, ये देखिए ये कोफिशिएंट ऑलरेडी वन है हमारे पास, ये एक्स वाली टर्म क्या, थोड़ी सी थोड़ी पीछे हो जाओ, पीछे हो जाओ, थोड़ी सी पीछे हो जाओ जाए, ये देखिए आप थोड़ी सी पीछे हो जाओ, ये बस यहाँ पे, तो इसका x के जो आगे है उसका हाफ का हाफ का स्क्वायर ऐड करेंगे और वही माइनस करेंगे। X के आगे वन है, वन का हाफ वन बाय टू, तो वन बाय टू का स्क्वायर ऐड करें वही माइनस करेंगे, तो हमारे पास क्या बना, ये हमारे पास बन गया एक्स स्क्वायर प्लस एक्स के जो आगे है उसके हाफ का स्क्वायर, यानी एक्स के आगे वन है इसका हाफ वन बाय टू का स्क्वायर ऐड किया और वही हमने माइनस किया, ओके, और इसका हमने integration करना है अभी, ठीक है Students. अब देखिए ये तो हो चुका है, ये वाला तो हो चुका है वन बाय टू, और ये तो एज it is minus, और ये क्या बन गया मेरे पास, ये ए की टू प्लस बी की two plus two A B, formula A plus B यानी x plus one by two का होल स्क्वायर, और बच गया क्या one minus one by four, तो one minus one by four आ जाएगा three by four, three by four को रूट थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे फिर हमारे पास कौन सा फार्मूला लग जाएगा, one upon x square plus a square का, तो ये one by two as it is सारी के बाहर, तो ये भी एज it is minus यहाँ पे one upon x square पर one upon a one upon root three by two, two पर चला गया, tan inverse x upon a, x कौन है x plus one by two upon a root three by two और प्लस सारी के बाहर सी। ओके Students, तो वन बाय टू के से अंदर मल्टीप्लाई कर दो, ये क्या था यानी one by two log of x square plus x plus one और, और वन बाई टू को यहाँ मल्टीप्लाई करो, minus two by root three into one by two और टेंजेंट इनवर्स यहाँ पे क्या बन गया टू, यहाँ से एलसीएम हो गया तो टू एक्स प्लस वन ऊपर आ गया और नीचे टू है, नीचे नीचे वाले टू से एलसीएम होकर के कैंसिल हो गया तो रूट थ्री प्लस सी और इस टू से ये टू कैंसिल, यही हमारा आंसर। ऐसे ही Students हम सेम हम थर्ड पार्ट को करेंगे, थर्ड का थर्ड पार्ट। इस, इस ये जो वे है ये बिल्कुल सिंपल है, इसी से आप करें, मैं आपको यही सलाह दूंगा। तो थर्ड का थर्ड पार्ट क्या है, वन माइनस थ्री एक्स, और एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट भी है Students, ये लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक के क्वेश्चंस अक्सर पेपर में आ जाते हैं। फोर एक्स प्लस टू और इसका हमने integration करना है। तो Students मैंने कहा था सबसे पहले क्वाड्रेटिक का डेरिवेटिव क्या आएगा, फोर एक्स तीन दूनी सिक्स एक्स माइनस फोर आएगा। तो मुझे सबसे पहले सिक्स एक्स बनाना है, तो प्लस का सिक्स एक्स बनाना है ना, तो पहले माइनस कॉमन लेंगे। तो सिक्स एक्स बनाने के लिए पहले माइनस कॉमन ले लिया मैंने, अंदर क्या बच गया मेरे पास, यहाँ पे थ्री एक्स है, ये प्लस का थ्री एक्स बन गया और माइनस का वन बन गया, डिवाइड में three x square minus four x plus two as it is. अब देखिए मुझे सिक्स एक्स बनाना है तो टू से अगर मैं सारी को मल्टीप्लाई कर दूँ और टू से सारी को बाहर डिवाइड कर दूँ, कुछ फ़र्क पड़ेगा? तो पहले मुझे सिक्स एक्स बनाना है ना, तो पहले एक्स वाली टर्म बनाते हैं हम। तो माइनस वन बाय टू, कभी प्लस और माइनस जो करना है उसको बाद में करते हैं, पहले एक्स वाली टर्म बनाते हैं। तो ये बन गया हमारे पास सिक्स एक्स माइनस टू। अब मुझे सिक्स एक्स माइनस फोर बनाना है, तो माइनस फोर बनाने के लिए तो मैं माइनस टू और प्लस टू कर दूँ तो ये माइनस फोर बन गया, और डिवाइड में three x square minus four x plus two, और इसका क्या करना हमने integration. तो Students अब मैं इसके डाउन में सिक्स एक्स माइनस फोर के डाउन में इसको अलग कर दूँ और टू के डाउन में इसको अलग कर दूँ, तो हमारे पास बना माइनस वन बाई टू सारी के बाहर है, और सिक्स एक्स माइनस फोर के डाउन में three x square minus four x plus two को अलग कर दिया और प्लस का टू बन गया, और इसके डाउन में इसको हमने अलग कर दिया three x square minus four x plus two को, और इसका अलग से integration और इसका अलग से integration. ओके, ऊपर डायरेक्ट नीचे फंक्शन, ये तो बन गया लॉग ऑफ फंक्शन, तो ये माइनस वन बाय टू के साथ इसको खोल भी दिया, तो ये log of function, log of function क्या है, three x square minus four x plus two. Okay, अब माइनस वन बाय टू को यहाँ मल्टीप्लाई करें, माइनस टू बाय टू आ जाएगा, और इसको सोल्व करने के लिए परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे, तो पहले थ्री को कॉमन ले लिया अंदर से, मैंने बाहर कॉमन ले लिया, तो अंदर बच गया x square minus four by three x plus two by three. अब क्या करना है, जो एक्स के आगे है इसका हाफ, इसका हाफ क्या बनेगा फोर बाई थ्री का बटे दो करेंगे तो टू बाई थ्री, तो यानी टू बाई थ्री का स्क्वायर ऐड कर दिया और वही माइनस कर दिया, टू बाई थ्री का स्क्वायर ही माइनस कर दिया। ओके Students, और इसका हमने integration करना है, दो से दो कैंसिल। अब क्या होगा हमारे पास, तो ये as it is minus one by two log of three x square minus four x plus two as it is, और माइनस वन बाई थ्री, और यहाँ पे क्या बन गया वन अपॉन ये ए की टू प्लस जो ऐड किया जाए तो उसको बी की two minus two A B, ये फार्मूला बन गया ए माइनस बी, बी कौन है टू बाई थ्री इसका होल स्क्वायर, और बच गया प्लस का टू बाई थ्री और माइनस का फोर बाई नाइन। अब देखिए प्लस का टू बाई थ्री और माइनस का फोर बाई नाइन, तो नाइन एलसीएम, तो थ्री थ्री जा नाइन, तो टू थ्री जा सिक्स माइनस फोर, यही बन गया टू बाई नाइन, यही बनेगा ना टू बाई थ्री माइनस का फोर बाई नाइन, ठीक है। तो नाइन एलसीएम थ्री टू जा टू टू जा फोर, टू थ्री थ्री जा टू थ्री जा सिक्स, यानी टू बाई नाइन आया। तो टू बाई नाइन को रूट टू बाई थ्री इसका होल स्क्वायर और इसका integration. अगेन यहाँ पे one upon x square plus a square का फार्मूला, तो ये एज it is, ये क्या है, ये है Students हमारे पास minus one by two log of, log of क्या है Students, ये ये है हमारे पास minus one by two log of three x square minus four x plus two, three x square plus four x minus two. Okay students, students यहाँ पे देखिए थोड़ा सा गलती हो गई है हमारे से, ये यहाँ पे जो स्टेटमेंट है ये स्टेटमेंट की मिस्टेक है, वैसे क्वेश्चन हमारा सही है, three x square plus four x है, स्टेटमेंट है प्लस फोर एक्स है, तो मैं प्लस फोर लेकर के कर देता हूँ। वैसे हमारा क्वेश्चन ये भी ठीक है क्योंकि हमने माइनस से किया है, अगर प्लस से करना है तो प्लस फोर कर दीजिएगा, बस यहाँ पे कुछ नहीं करना आपने, प्लस फोर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे प्लस फोर कर दीजिएगा, यहाँ प्लस फोर कर दीजिएगा, यहाँ प्लस फोर आ जाएगा, तो यहाँ प्लस फोर, यहाँ पे प्लस का ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे minus one by two log of three x plus four x minus two आ गया, और आगे बच गया हमारे पास माइनस वन बाई थ्री, वहाँ पे one upon x square plus a square का formula tan inverse x upon a, one upon a, one upon a, a कितना root two by three tangent inverse x upon a, x कौन है x plus two by three, x plus two by three upon a root two by three और प्लस सी, यही हमारा इसके बाद आंसर बच जाएगा Students. तो देखिए हमारे पास ये आया minus one by two log of three x square plus four x minus two और minus one by root two tangent inverse, यहाँ से थ्री एलसीएम हो गया तो three x plus two divide में थ्री एलसीएम होकर कैंसिल हो गया upon root two plus c. ये था हमारा थर्ड का थर्ड पार्ट। अब Students थर्ड का फोर्थ पार्ट करवाता हूँ मैं, थर्ड का फोर्थ पार्ट।
थर्ड का फोर्थ पार्ट क्या है Students, ये है हमारे पास two x plus one divide में eighteen minus four x minus x square और इसका integration. तो देखिए Students, अगेन हम नीचे वाली में पहले माइनस कॉमन ले लीजिएगा आप, माइनस सारी के बाहर आ गया, two x plus one divide में आ, हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स माइनस का एटीन, ये बन जाएगा। अब नीचे वाली का डेरिवेटिव क्या है, टू एक्स प्लस फोर, अब टू एक्स तो ऊपर पड़ा है हमारे पास, प्लस फोर है तो मुझे प्लस फोर बनाना हो तो प्लस थ्री और माइनस थ्री कर दें तो प्लस फोर बन जाएगा। ओके, और इसका integration, और इसके बाद Students हमने minus two x plus four के डाउन में किसको, इसको अलग कर लिया x square plus four x minus eighteen को, और ये माइनस के थ्री के डाउन में इसको अलग करेंगे x square plus four x minus eighteen को, लेकिन ये माइनस सारी के बाहर पड़ा है, जब माइनस इसके साथ खुलेगा तो ये प्लस हो जाएगा, और इसका अलग से integration. तो Students ऊपर डायरेक्ट नीचे फंक्शन, तो ये आ जाएगा log of function, log of function, function क्या है x square plus four x minus eighteen, और यहाँ पे थ्री बाहर है और इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे x square plus four x. सबसे पहले एक्स स्क्वायर ऑप्शन वन है, अब इसके हाफ का स्क्वायर ऐड करें वही माइनस करेंगे, ये माइनस एटीन है, इसका हाफ क्या है टू, टू का स्क्वायर ऐड कर दिया और वही माइनस कर दिया। ओके Students, और इसका integration, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा हमारे पास minus log of x square plus four x minus eighteen, और यहाँ पे प्लस थ्री, और यहाँ पे स्टूडेंट डी एक्स अपॉन यहाँ पे a square plus b square plus two a b, formula a plus b यानी एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, और यहाँ माइनस एटीन माइनस के फोर माइनस के twenty two minus twenty two को माइनस रूट ट्वेंटी टू का स्क्वायर। तो यहाँ पे Students फार्मूला लग जाएगा हमारे पास one upon x square minus a square का फॉर्मूला आप खुद लगाया, do your self, यहाँ से इसके बाद आप खुद कर लीजिएगा। अब आपने सिर्फ डायरेक्ट फार्मूला लगाना है और आंसर आपका डायरेक्ट आ जाएगा। ओके Students, अगर आप नहीं कर सकते तो चलो मैं इसको करके ही दिखा देता हूँ। Minus log of x square plus four x minus eighteen. Okay students, आप फॉर्मूला ये यहाँ पे माइनस का फ़र्क देख रहे हो, ये मैटर नहीं करता, मैंने माइनस बाहर कॉमन ले लिया था, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहें तो यहाँ से माइनस कॉमन लेकर के फिर दोबारा से वही आ जाएगा हमारे पास, कोई दिक्कत नहीं है आपको इसकी माइनस की। तो इसलिए आपको ये कोई आपने आंसर पे मत जाना कि ये माइनस कहाँ कहाँ चला गया, ठीक है Students. तो ये माइनस आप चाहें तो आप, मैं क्योंकि मैंने इसको माइनस को कॉमन लेकर के इसको परफेक्ट स्क्वायर बना लिया। ओके, तो यहाँ पे प्लस थ्री और one upon x square plus minus a square form one upon two a, one upon two a root twenty two log of x minus a यानी x plus two minus a root twenty two upon x plus a two plus root twenty two. Direct formula लगाना था प्लस सी, और यही हमारा आंसर है Students.
नेक्स्ट है Students इसका फिफ्थ पार्ट। तो फिफ्थ पार्ट क्या है हमारे पास, थर्ड का फिफ्थ पार्ट। तो हमारे पास x plus two upon two x square plus six x plus five और इसका integration. Students नीचे वाली का डेटा क्या है, फोर एक्स प्लस सिक्स आएगा, तो फोर एक्स बनाना है मुझे। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, फोर एक्स प्लस सिक्स में फोर एक्स बनाऊंगा पहले, तो फोर से मल्टीप्लाई कर दिया और फोर से डिवाइड कर दिया और two x square plus six x plus five. और हमने क्या करना, two x four x plus six बनाया तो प्लस सिक्स कर दो और माइनस सिक्स कर दो, बस जी। इसके बाद इसके डाउन में इसको अलग कर दो, वन बाई फोर सारी के बाहर है तो फोर एक्स प्लस सिक्स के डाउन में इसको अलग कर दें, two x square plus six x plus five को, और बच गया क्या, प्लस का एट माइनस का सिक्स, प्लस का टू, तो प्लस के टू के डाउन में इसको अलग से कर दो, two x square plus six x plus five को, और इसका अलग से integration, इसका अलग से integration. तो Students ये तो ऊपर डायरेक्ट नीचे function log of function, one by four log of two x square plus six x plus five, और इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाना है तो कैसे करोगे, पहले दो कॉमन ले लेंगे बाहर से, तो ये एक्स स्क्वायर अंदर बच जाएगा और plus three x plus five by three, five by two. अब इसके हाफ का स्क्वायर यानी थ्री का हाफ थ्री बाई टू का स्क्वायर ऐड कर दिया और वही माइनस कर दिया। ओके Students, ये a square plus b square plus two a b formula लगा करके आप do your self, इसको आपने खुद करना है। अब नेक्स्ट देख लीजिएगा Students थर्ड का सिक्स्थ पार्ट, integration है हमारे पास डी एक्स अपॉन क्या है, एक्स प्लस टू रूट में एक्स प्लस थ्री। तो देखिए Students यहाँ पे स्क्वायर वाली टर्म बनी ही नहीं है, तो हम क्या करें, इस सारी को इसको पुट कर देंगे रूट वाली को टी, तो पुट करेंगे हम root of x plus three को क्या पुट कर दिया हमने टी, तो एक्स प्लस थ्री की तरह किसके इक्वल आ जाएगा टी स्क्वायर, स्क्वायर रूट उस साइड आ गया स्क्वायर हो जाएगा, तो x is equal to t square minus three और डी एक्स आ जाएगा टू टी डी टी। अब देखिए Students यहाँ पे d x value two t d t और डिवाइड में एक्स की वैल्यू क्या रखी है हमने t square minus three, t square minus three और प्लस टू और इसको टी पुट किया टी। ओके, तो ये हमारे पास आ गया two t upon t square plus two t minus three. अब इसका जो डेरिवेटिव है क्या है, टू टी प्लस टू है तो प्लस टू कर दिया और माइनस टू कर दिया।
तो टू टी प्लस टू के डाउन में इसको अलग कर दिया हमने, पीछे करो, टू टी प्लस टू के डाउन में इसको अलग कर दिया, t square plus two t minus three को, और माइनस टू के डाउन में इसको अलग कर दिया, t square plus two t minus three को, इसका अलग से integration और इसका अलग से integration. Students इसको तो परफेक्ट स्क्वायर बनाए, ऊपर डायरेक्ट नीचे फंक्शन, इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे। तो परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए जो टी टू के आगे है, टी के आगे है उसका हाफ, टू का हाफ वन, वन का स्क्वायर ऐड कर दिया और वही माइनस कर दिया। ओके Students, ऊपर अब Students यहाँ पे डेरिवेटिव नीचे function, log of function, log of t square plus two t minus three, और यहाँ पे ऊपर टू एज it is और नीचे a square plus b square plus two a b, a plus b t plus two, t plus one का होल स्क्वायर, और ये minus three minus one, minus का फोर, माइनस फोर को माइनस टू का स्क्वायर। तो Students टी की वैल्यू रखें यहाँ पे रूट एक्स प्लस थ्री, तो यहाँ पे रख देते हैं log of t square, t square की वैल्यू कितनी है एक्स प्लस थ्री, तो x plus three plus two, t की वैल्यू है root x plus three, root x plus three और minus three. Okay student, plus minus two, यहाँ पे one upon x square minus a square, one upon two a, two into two, log of x minus a यानी t plus one minus two upon t plus one, x minus a upon x plus a plus c. Okay, तो नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करें, तो टू से टू कैंसिल, तो ये बन गया थ्री से थ्री कैंसिल, तो ये आ गया हमारे पास log of x plus two root में एक्स प्लस थ्री, और यहाँ पे minus one by two log of t की वैल्यू रख देंगे आप, टी की वैल्यू, अ, हमारे पास रूट एक्स प्लस थ्री, तो root x plus three minus one upon में root x plus three plus three, दो और एक तीन, प्लस सी। ओके Students, यही हमारा आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं Students हम इसका फोर्थ का ft Part, फोर्थ का हम ft Part देखेंगे। क्या है क्वेश्चन हमारे पास? क्वेश्चन है x square upon x square plus six x plus twelve. जब हमारे पास ऊपर और नीचे पावर इक्वल हो तो हम डिवाइड करते हैं। तो डिवाइड कैसे करें Students, एक्स स्क्वायर को बीच में रखेंगे और x square plus six x plus twelve से डिवाइड करेंगे, तो x square plus six x plus twelve, तो ये माइनस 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 कैंसिल, ये वन, तो minus six x minus twelve, तो यहाँ से माइनस सिक्स कॉमन ले लेंगे तो एक्स प्लस टू बच जाएगा यहाँ पे। तो यानी इसको हम कैसे लिख सकते हैं, यानी वन न्यू यानी quotient plus remainder divide by divisor, यानी quotient one plus remainder, remainder से माइनस सिक्स कॉमन ले लिया, एक्स प्लस टू बच गया, divide by divisor x square plus six x plus twelve, और इस सारे का क्या करना हमने integration, इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ।
अब आगे क्या करें इसमें, वन का integration तो एक्स हो गया माइनस सिक्स, और यहाँ पे x plus two upon x square plus six x plus twelve. अब इसको कैसे सोल्व करेंगे, ऊपर लीनियर नीचे क्वाड्रेटिक, नीचे वाली का डाटा ऊपर बनाएंगे, तो इसको सबसे पहले टू एक्स प्लस सिक्स बनाना है, तो टू से मल्टीप्लाई कर दो सारी को, ठीक है, इसको ही टू से मल्टीप्लाई कर दिया और टू से डिवाइड कर दिया, ओके। और मुझे प्लस सिक्स और माइनस सिक्स कर देते हैं, प्लस सिक्स और माइनस सिक्स, टू थ्री या सिक्स, ये क्या आ गया हमारे पास, एक्स माइनस थ्री सारी के बाहर है, और ये टू एक्स प्लस सिक्स के डाउन में इसको अलग कर दिया, टू एक्स प्लस सिक्स के डाउन में अलग कर दिया किसको, x square plus six x plus twelve को, और बच गया क्या, प्लस का फोर माइनस का सिक्स, माइनस का टू, माइनस के टू के डाउन में इसको अलग कर दिया, x square plus six x plus twelve को, ओके। और इसका अलग से integration Students, और इसका अलग से integration करेंगे, और इसका integration करने के लिए इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे, तो परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए इसके हाफ का स्क्वायर थ्री का स्क्वायर ऐड कर दिया और वही माइनस कर दिया। और Students देखिए तो यहाँ पे x माइनस थ्री, और यहाँ पे देखिए ऊपर डाटा नीचे function, log of function, log of x square plus six x plus twelve और माइनस टू, ये a square plus b square upon a square plus b plus two a b formula a plus b x plus three का होल स्क्वायर, और प्लस का ट्वेल्व माइनस का नाइन प्लस का थ्री, प्लस का थ्री को प्लस रूट थ्री का स्क्वायर और इसका integration. तो Students देखिए यहाँ पे x माइनस थ्री को अंदर multiply three log of x square plus six x plus twelve और माइनस थ्री को हम मल्टीप्लाई करें प्लस का ट्वेल्व सिक्स, वो नीचे one upon x square plus six, one upon a one upon root three tangent inverse x, x को ना x plus three upon a root three plus c, और यही हमारा आंसर है। Okay Students, next student same है क्वेश्चन, सेकंड पार्ट, फोर्थ का सेकंड पार्ट सेम है। देखिए integration of x square upon x square plus three x plus minus three, x square को बीच में रखो और x square minus x square plus three x minus three से डिवाइड करो, तो वन पे जाएगा x square plus three x minus three, ये minus minus plus, okay cancel, तो ये क्या बन गया, ये माइनस का थ्री एक्स प्लस का थ्री, ओके। तो Students इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं वन यानी माइनस का three x plus three upon, जब माइनस का थ्री एक्स प्लस थ्री में से माइनस कॉमन ले तो ये माइनस हो जाएगा, अपॉन में ये x square plus three x minus three, okay.
और इसका सारे का क्या करना है, integration. ओके स्टूडेंट, तो वन का integration तो हो गया एक्स और माइनस, अब इसका integration करना है तो नीचे वाले का डेरिवेटिव है टू एक्स प्लस थ्री, तो टू एक्स प्लस थ्री बनाना है मुझे, तो ऊपर थ्री एक्स है तो थ्री एक्स को टू एक्स में कन्वर्ट करना है, तो थ्री मुझे नहीं चाहिए, तो अगर थ्री को कॉमन लिया तो एक्स माइनस वन बच गया। ओके, डिवाइड में x square plus three x minus three है, मुझे टू एक्स चाहिए तो टू से मल्टीप्लाई कर दो सारी को। ओके, और टू से बाहर डिवाइड कर दिया, और फिर क्या करना है मुझे, प्लस थ्री चाहिए तो प्लस थ्री कर दिया और माइनस थ्री कर दिया, और इसका integration. तो अब क्या आएगा स्टूडेंट्स, ये आएगा मेरे पास x minus three by two. ऊपर देखिए यहाँ पे टू एक्स प्लस थ्री चाहिए, टू एक्स प्लस थ्री के डाउन में इसको अलग कर दिया, टू एक्स प्लस थ्री के डाउन में किसको, x square plus three x minus three को अलग कर दिया, और ये बच गया हमारे पास माइनस का टू माइनस का थ्री माइनस का फाइव, तो माइनस के फाइव के डाउन में x square plus three x minus three को अलग कर दिया। ओके स्टूडेंट्स, और इस सारे का integration करना है, इसका अलग से integration कर दो, ये सारी के बाहर है, और इसका अलग से integration कर दो, और ये तो डायरेक्ट नीचे फंक्शन लॉग ऑफ फंक्शन, और इसका परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए थ्री बाई टू का होल स्क्वायर कर देंगे ऐड, थ्री बाई टू का स्क्वायर ऐड कर दिया और वही माइनस कर दिया। ओके स्टूडेंट्स, तो ये तो आ गया हमारे पास x minus three by two, ये log of function log of x square plus three x minus three, और ये माइनस थ्री बाई टू को यहाँ मल्टीप्लाई करें तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन और minus minus plus by two, और यहाँ पे वन अपॉन ए की टू प्लस बी की two plus two a b, formula a plus b यानी a x plus b three by two का होल स्क्वायर बच गया माइनस का थ्री और माइनस का नाइन बाई फोर, तो माइनस के थ्री और माइनस नाइन बाई फोर को जब सोल्व करेंगे तो हमारे पास नाइन बाई फोर चार तीन बारह और नौ इक्कीस, तो माइनस का इक्कीस बटे चार आ जाएगा, इक्कीस बटे को रूट इक्कीस और चार को दो, यहाँ पे one upon x square minus a square का फार्मूला खुद लगाएं, try yourself. Okay students, ये मैंने सा, लगभग सारा सोल्व कर, सिर्फ फार्मूला लगाना रह गया। नेक्स्ट स्टूडेंट्स हमारे पास इसका थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट क्या है, थर्ड पार्ट है हमारे पास x square plus x plus one divide में x square plus minus x plus one, इसका integration. तो स्टूडेंट्स सबसे पहले हम ऊपर वाले ऊपर नीचे पावर से मैं तो डिवाइड करें, तो एक्स स्क्वायर प्लस एक्स को प्लस वन को बीच में रखो और किससे डिवाइड करेंगे, x square minus x plus one से, तो वन पे जाएगा x square minus x plus one, ओके Students, ये माइनस ये प्लस ये माइनस ये कैंसिल ये कैंसिल, टू एक्स बच गया। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, one plus two x divide में ये क्वोशेंट है ना, ये divisor x square plus minus x plus one, और इसका integration करना है Students हमने, इसको मैंने ऐसे लिख दिया। वन का integration एक्स आ गया हमारे पास, ओके, और वन प्लस ये टू एक्स डिवाइड में x square minus x plus one है, इसका date two x minus one है तो माइनस वन कर दिया प्लस वन कर दिया, और इसका integration करना है तो यहाँ पे एक्स प्लस इसके डाउन में इसको अलग कर दिया, टू एक्स माइनस वन के डाउन में x square minus x plus one को अलग कर दिया, और प्लस वन के डाउन में इसको अलग कर दिया, x square minus x plus one को अलग कर दिया। इसके बाद Student इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाओ और ऊपर डायरेक्ट नीचे फंक्शन, ये लोगो फंक्शन एक्स प्लस, इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए मैं इसके हाफ का स्क्वायर यानी माइनस वन का half one by two, one by two का स्क्वायर है ऐड कर दिया और वही माइनस कर दिया। ओके, तो ऊपर लोगो फंक्शन हो गया यहाँ पे, तो डेरिवेटिव नीचे function log function, log of x square minus x plus one plus नीचे यहाँ पे वन अपॉन ए की टू प्लस बी की two plus two a, formula a minus b, a x minus b one by two का होल स्क्वायर, और यहाँ पे प्लस का वन माइनस का वन बाई फोर प्लस का थ्री बाई फोर प्लस का थ्री बाई फोर और रूट थ्री बाई टू का होल स्क्वायर आ जाएगा। तो ये as it is x plus log of x square minus x plus one as it is, और यहाँ पे one upon x square plus a square one upon a root three by two upon two है तो ऊपर tangent inverse x upon a, x कौन है x minus one by two upon a root three by two. अब अगले स्टेप में टू एल सी हो गया, two x minus one upon root three बच जाएगा प्लस सी। नेक्स्ट देखिए Students इसका फोर्थ पार्ट, फोर्थ का फोर्थ पार्ट Students, फोर्थ का फोर्थ पार्ट क्या है, एक्स स्क्वायर integration है हमारे पास, एक्स स्क्वायर अपॉन एक्स की पावर एक्स क्यूब है, एक्स क्यूब अपॉन एक्स की power four plus three x square plus two और इसका integration. इसको कैसे सोल्व करेंगे Students, एक्स की क्यूब है, ये एक्स की पावर फोर है, तो एक्स की क्यूब को मैं एक्स स्क्वायर इंटू एक्स बोल दिया और एक्स की पावर फोर को एक्स स्क्वायर का स्क्वायर बोल दिया plus three x square plus two. अब पुट कर दें हम एक्स स्क्वायर को टी और एक्स स्क्वायर का टू एक्स और एक्स का डी एक्स और टी का डी टी, और एक्स डी एक्स किसके इक्वल आया Students, d t divide by two. तो ये एक्स और डी एक्स, ये तो d t divide by two और ये एक्स स्क्वायर को टी, तो टी और d t divided by two बाहर ले लिया हमने, और ये टी का square plus three t plus two. अब नीचे वाली का जो डायरेक्ट है टू टी प्लस थ्री, तो टू टी टू से मल्टीप्लाई करें, टू से डिवाइड करेंगे, तो one by two as it is t plus t square plus three t plus two. तो क्या करें, टू टी प्लस थ्री बनाए तो टू से मल्टीप्लाई, टू से बाहर डिवाइड, प्लस थ्री और माइनस थ्री और इसका integration. तो ये वन बाई फोर स्टूडेंट सारी के बाहर है। तो यहाँ पे टू टी प्लस थ्री के डाउन में इसको अलग कर दिया, t square plus three t plus two को, और इसका अलग से integration, और वन बाई फोर सारी के बाहर है, और, और माइनस थ्री के डाउन में इसको अलग कर दिया, t square plus three t plus two को। इसका integration करने के लिए क्या करेंगे, इसके हाफ का स्क्वायर ऐड करेंगे, वन तो है, इसका कोफिशिएंट वन है, इसका हाफ का स्क्वायर थ्री बाई टू का होल स्क्वायर ऐड कर दिया और वही माइनस कर दिया। ओके Students, अब देखिए ये ऊपर डाटा नीचे फंक्शन लॉग ऑफ फंक्शन, ये one by four as it is log of function, function क्या है t square plus three t plus two, और यहाँ पे माइनस थ्री डिवाइड में यहाँ पे डी टी अपॉन यहाँ पे ए की टू प्लस बी की plus two a b, formula a plus b t plus three by two का होल स्क्वायर, बच गया क्या two minus nine by four, चार दूनी आठ, two minus nine by four बन जाएगा हमारे पास, आठ माइनस का one by four, minus one by four minus one by two का होल स्क्वायर। ओके Students, तो ये वन बाई फोर सारी के बाहर है, तो करते हैं one by four log of t square plus three t plus two, और यहाँ पे देखिए स्टूडेंट वन बाई फोर को यहाँ मल्टीप्लाई करो, माइनस थ्री बाई फोर आ जाएगा, और one upon x square minus a square का one upon two a, two a की value one by two log of x minus a यानी t plus three by two minus a one by two upon t plus three by two plus one by two, x ये सारा minus a upon x plus a plus c. तो स्टूडेंट टू से टू कैंसिल, अब टी की वैल्यू रखें, टी की वैल्यू एक्स स्क्वायर है तो टी की वैल्यू एक्स स्क्वायर रखें, तो हमारे पास आ जाएगा one by four log of x square रखेंगे तो x power four plus three x square plus two और minus three by four log of ये टू एलसीएम हो गया तो two t, two t, t की वैल्यू एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री माइनस का वन प्लस का टू बन गया, और नीचे two LCM two x square plus का थ्री प्लस का वन प्लस का फोर बन गया, और टू कॉमन हो गया कैंसिल प्लस सी। अब यहाँ से भी टू कॉमन हो गया कैंसिल हो जाएगा, ये as it is minus three by four log of two common हो गया कैंसिल हो गया तो एक्स स्क्वायर प्लस वन नीचे एक्स स्क्वायर प्लस टू और प्लस सी।
अब Students हम इसका फोर्थ का फिफ्थ पार्ट करते हैं। फिफ्थ पार्ट क्या है, three sine x minus two into cos x upon में five minus cos square x minus four sine x. Okay, ये हमारे पास क्वेश्चन है डी एक्स। तो देखिए Students हम क्या करें, कोस एक्स का पहले टेंथ क्लास वाला फार्मूला ओपन करें, sine x minus two upon five minus cos square x का टेंथ क्लास वाला one minus sine square x और ये माइनस फोर साइन एक्स बाहर as it is. Okay students, अब क्या करेंगे हम लोग, तो three sine x as it is minus और यहाँ पे कोस एक्स भी है, तो three sine x minus two और into cos x as it is divide में जब इसके साथ खोलेंगे तो क्या आ जाएगा, साइन स्क्वायर एक्स प्लस का, ठीक है, और माइनस का वन आ जाएगा और प्लस का फाइव, माइनस का वन प्लस का फाइव प्लस का फोर, और ये माइनस का फोर साइन एक्स लिख लिया। और देखिए जब इसको खोलें फाइव माइनस वन प्लस का फोर, हो गए Students, और इसका डी एक्स। अब पुट करो साइन एक्स और t, put sine x is equal to t, तो कोस एक्स और एक्स का डी एक्स और टी का डी टी, तो ये आ गया हमारे पास थ्री टी माइनस टू और ये हो गया डी टी, और डिवाइड में टी का square minus four t plus four. Okay students, अब नीचे वाली का डाटा क्या है, टू टी माइनस फोर है, तो टू टी चाहिए मुझे, तो थ्री को कॉमन ले लें, तो t minus two by three आ गया और डिवाइड में t square minus four t plus four है। अब मुझे two t plus minus four चाहिए तो टू से मल्टीप्लाई कर दो सारी को, टू से डिवाइड, माइनस फोर चाहिए, minus four plus four. Okay students, अब मैंने क्या किया, थ्री बाई टू सारी के बाहर और इसका डी टी करना है, तो टू टी माइनस फोर के डाउन में इसको अलग कर दिया, t square minus four t plus four को, और बच गया क्या हमारे पास, माइनस का फोर बाई थ्री और प्लस का फोर, तो माइनस का फोर बाई थ्री प्लस का फोर आ जाएगा, चार तीन बारह, प्लस का एट बाई थ्री, प्लस का एट बाई थ्री आ गया, प्लस का एट अपॉन थ्री के डाउन में इसको अलग कर दिया, किस कौन है ये, t square, t square minus four t plus four, इसको अलग कर दिया और डी टी। अब Students इसको परफेक्ट स्क्वायर, वैसे तो ये परफेक्ट स्क्वायर है, a a minus b, t minus two या टू माइनस टी का परफेक्ट स्क्वायर है Students, आप देख सकते हो टू माइनस टी का परफेक्ट स्क्वायर है, टू टी माइनस टू का कह दीजिएगा। तो आंसर में मैं देख लेता हूँ टू माइनस टी है, टू टी माइनस टू है, आंसर में टू माइनस टी दे रखा है। ओके, तो ये देखिए, चाहे तो आप ए का स्क्वायर प्लस इसके, इसके हाफ का स्क्वायर प्लस का टू का स्क्वायर ऐड करेंगे और वही माइनस करेंगे, तो आप देख लीजिएगा इससे ये कैंसिल हो जाएगा, ये ऐड किया उसको बी मानते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए थ्री बाई टू सारी के बाहर है, लॉग ऑफ क्या आ जाएगा function, t square minus four t plus four, और प्लस थ्री बाई टू सारी के बाहर था ना ये, तो ये इसके साथ मल्टीप्लाई करो, eight by three multiply three by two, okay. और यहाँ पे ये परफेक्ट स्क्वायर बन गया टी प्लस टू का होल स्क्वायर, और बाकी तो जीरो बच गया, और ये ऊपर चला जाएगा, इसका integration करना है तो थ्री बाई टू। और यहाँ देखिए स्टूडेंट लॉग ऑफ, इसने आंसर में क्या लिख रखा है, प्लस का थ्री इंटू टू माइनस इसको बोल रखा है, ओके यही है। इसने क्या कह रखा है, ये वैसे टी माइनस टू का होल स्क्वायर कह सकते हैं हम इसको, टी माइनस टू या टू माइनस टी का होल स्क्वायर करें तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, टी माइनस टू का कहें या टू माइनस टी को कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। बस अगर आंसर मैच करना है तो टी टू माइनस टी करें, अदरवाइज टू टी माइनस टू भी कर सकते हैं, आ, मतलब को उस पर कोई ऑब्जेक्शन नहीं होगा अगर आप आंसर टी माइनस टू करके करके आते हो, ओके। लेकिन मैं आंसर मैच करने के लिए टू माइनस टी बोलता हूँ, तो थ्री से थ्री का टू टू जा फोर, तो यहाँ पे ऊपर जा करके टू और टी प्लस टू की पावर माइनस वन हो गया, और इसका integration करना डी टी। तो Students यहाँ पे देखिए थ्री बाय टू लॉग एम की पावर एन, तो एन नीचे उतर जाएगा log of two minus t, okay students, plus two, ये t plus two a x plus b की पावर एन का टी प्लस टू की पावर ये माइनस टू है, माइनस टू का क्या आएगा, टी प्लस टू की power minus one upon minus two four जाएगा Students, ये जब कैंसिल होगा टू फोर जा, तो minus one upon minus one plus c. अब टू से टू कैंसिल हो गया स्टूडेंट, ये three log of two minus t की वैल्यू क्या है, साइन टी, साइन एक्स है, टी की जगह साइन एक्स रख दिया क्योंकि टी की वैल्यू साइन एक्स रखी थी, और यहाँ पे माइनस यहाँ आ गया माइनस फोर, और ये यहाँ पे वन अपॉन फोर अपॉन ये टी प्लस टू की पावर ऊपर जा करके माइनस वन है तो नीचे आके माइनस प्लस का वन हो जाएगा, और टी की वैल्यू क्या है साइन एक्स, और ये स्टूडेंट टी माइनस टू का होल स्क्वायर होगा ना, ये भी ए की टू प्लस बी की टू, ये टी माइनस टू, ओके। तो टी की वैल्यू साइन एक्स माइनस टू या टू माइनस, ये यहाँ पे टू माइनस टी का कहा है इसने होल स्क्वायर, तो टू माइनस टी का कर दें या टी माइनस टू का बात सेम है, टू माइनस टी का कर दीजिएगा आप ताकि आंसर मैच कर दे। वैसे तो वो भी आंसर सही है आपका, टू माइनस टी का कर दे, तो टू माइनस टी का कर देंगे तो आप क्या आएगा ए एक्स प्लस बी यानी टू माइनस टी की power minus one upon minus one और इन टू में जो एक्स के आगे है, एक्स के आगे माइनस वन है अपॉन में माइनस वन, तो ये आ जाएगा Students ये अपॉन में माइनस वन है ना, और ये वन अपॉन में आकर के क्या देगा प्लस का वन हो जाएगा। तो ओके Students देखिए वन अपॉन में ये आ जाएगा, माइनस यहाँ आ जाएगा साइन एक्स यानी टू माइनस साइन एक्स आ जाएगा, ये टू माइनस टी की वैल्यू रख दी sine x, okay students plus c. बस यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है Students, यहाँ पे टी माइनस टू का होल स्क्वायर कह सकते हो, लेकिन इसने क्वेश्चन में टू माइनस टी का होल स्क्वायर किया है, तो टी माइनस टू का कहें या T two two minus T का बात सेम है, तो इसलिए थोड़ी सी ये कटिंग हो गई, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं है, वो भी आंसर आपका सेम रहेगा। तो आप एक बार आंसर चेक कर लेते हैं, यही हमारा आंसर है Students, ओके।
Students जो यहाँ पे माइनस का फ़र्क आ जा, यहाँ पे माइनस आया प्लस का आया हुआ है यहाँ पे, तो इसमें कोई वो बड़ी बात नहीं है, टी माइनस टू का हो वो प्लस आ जाएगा। कैसे किया है, ए एक्स प्लस बी की पावर एन का, ए एक्स प्लस बी की पावर एन का क्या फार्मूला, ए एक्स प्लस बी की power n plus one minus two plus one upon minus one minus two plus one minus one upon minus one, और इंटू जो एक्स के आगे है, एक्स आगे माइनस वन है तो इंटू में माइनस वन लिखेंगे तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे ये प्लस है। ओके Students, तो यही हमारा आंसर है आंसर में, बुक में। तो ये थी Students हमारी Exercise 9.5। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आई है। और Students इसके सभी क्वेश्चन मुझे इसलिए करवाने पड़ गए क्योंकि पहले भी मैंने वीडियो बना रखी है, उसमें मैंने च-, पाँच चार चार पाँच क्वेश्चन करवा रखे पूरी Exercise से, क्योंकि सभी क्वेश्चन एक जैसे थे। तो बच्चों के कमेंट आ रहे थे सर आप पूरे क्वेश्चन बनाइएगा, अदरवाइज़ हम वैसे तो हम नहीं कर सकते, हम यही क्वेश्चन देखने के लिए आपकी वीडियो देखते हैं। तो मैंने उन बच्चों के लिए पूरे क्वेश्चन बनाए हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये Exercise समझ आई है। अगर आपको समझ आई है तो आप इस वीडियो को Like करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा Share करें। Thank you very much.